नमस्कार और ये वल्कम ये वर्ल अफेर्ट नहीं प्रक्षान दवर्ण रिसेंट ये न्यूस सामने आई है कि एक बार आपको ज़रा मैप पे दिखाता हूँ कि ये सारा इशू कहां पे हो रहा है और USA की जो ओवराल रणीती थी ये इत्ती बुरी तरीके से फेल कर गई कि अब इने डिरेक्ट ली इंडिया की हेल्प चाहिए होगी नहीं तो US अकेले Red Sea में हूती रिबेल्स को कंट्रोल नहीं कर पाएगा और यहां पे आप देख पाओगे आको दिख जाएगा यमंदेश यमंदेश आपको बताओगा आधा-ययमं की सरकार के पास है अधा-यमं जो है अल्मोस्ट आदा यमन ये हूती रिबेल्स कंट्रोल करते हैं और ये लोग आज के समय लगातार अटाक करें है इसराइल को USA की शिप्स को और अब तो जो कार्गो शिप्स है जो अरेबियन सी में जा रही है जो इंडिया की तरफ जा रही है वहाँ पर भी रिपोर्ट्स आईए के इन शिप्स को अटाक किया गया है हूती रिबेल्स द्वारा यूएस ये सब देखकर काफी चिंतित है अमशोर USA की में जिनता ये नहीं है के कार्गो शिप्स पर अटाक हो रहा है USA की में जिनता ये है के हूती रिबेल्स इसराइल को अटाक करने की कुशिश कर रहे है तो USA ने हूती रिबल्स से निपटने के लिए रेड सी में प्रैमेरली सारा इशू यहाँ पर रेड सी का है तो रेड सी में हूती रिबल्स से निपटने के लिए USA ने एक operation launch किया Operation का नाम है Operation Prosperity Guardian Prosperity होता है समरिद्धी तो समरिद्धी की रक्षा US कह रहा है कि हम कर रहे हैं basically जो trade route है यहाँ पर उसको US बचाने का दावा कर रहा था और US ने इस operation में claim किया कि कई countries अपनी 9 सना भेजने को तयार हैं मगर USA का जो यह claim था यह बहुत अत्तक खोगला साबित हुआ यहाँ बहुत आप देख पाऊगे USA ने कहा के UK, Canada, Netherlands, Qatar, Denmark, Greece उसके लावा आप Norway और even Seychelles कई countries हैं जो बिलकुल तयार हैं होती रिबल से लड़ने के लिए Red Sea के आसपास मगर reality में क्या हुआ एक एक करके कई countries ने हाथ खड़े कर दिये और यह कहा के हम देखिए अपनी 9 सेना नहीं भेजने वाले यह बहुती जादा एक obvious बात थी जब USA ने सबसे पहले Operation Prosperity Guardian Announce किया था मैंने आपको तभी कह दिया था कि जिन countries का दूर-दूर से कोई relation नहीं है इंडियन ओशन से वो अपनी 9 सेना इतनी दूर क्यो भेजेंगे तो USA ने देखिए स्टार्टिंग में ही रंडीती जड़ा खराब बनाई थी कि कई countries कई quad countries ने ही USA को पहले हां कहकर last moment पर कह दिया कि हम अपनी 9 सेना नहीं बेश पाएंगे for example Australia यहां पर आप देख पाऊगे Australia ने reject कर दी थी USA की request कि आप भी देखिए prosperity guardian के अंडर अपनी 9 सेना भेजिए सब countries ने ये का कि हम आपको support कर रहे है moral support हमारा आपके साथ है हम बिलकुल आप लोग आगे बढ़िए जो आपको यहां पर करना है बट हमको यह मत कहिए कि हम भी अपनी 9 सेना यहां पर उतारे US अकेला पढ़िया यहां पर मगर USA ने अकेले अपने दम पर भी हूती रिबेल्स को target करना start कर दिया यहां पर आप देख पाओगे आर्डिकल US Sings Houthi Boards After Red Sea Attack जो हूती रिबेल्स हैं वो काफी बार बोर्स के जरीए अटाक करते रे कार्गो शिप्स को बहुत सारी बोर्स को USA ने सिंग किया है कई रिबेल्स को मारा और US Navy अपने आप पर देखिए प्रॉब्लम यही है एक बार को आप अर्गू कर सकते हैं US Navy इत्ती स्ट्रॉंग है इत्ती बड़ी नौस है ना इनकी USA को हेल्प क्याव शक्ता क्यों बड़ी देखिए USA की Navy बहुत जादा स्ट्रेच्ट है US Navy ताइवान को भी समाल रही है कि ताइवान पर अटाग ना हो जाए जपान साउथ कोरिया की जो सिक्योर्टी है वो भी US Navy पर आती है US Navy फिर साउधी अरेबिया UAE में भी डिप्लॉइड है फिर US Navy का ये भी काम है कि USA को भी बचा के रखना है फिर NATO की भी responsibilities है युक्रेयन रशिया वार में US Navy की एक बड़ी fleet ready है क्योंके कल को मान लीजिए रशिया अगर एक naval attack करता है किसी NATO country पर तो USA को जवाब देना होगा उस case में तो Red Sea पर भी ना आज के समय कारवाई करना USA के लिए बहुत मुश्किल पढ़ रहा है और इसलिए ना USA को help चाहिए और इनको में उमीद ये है कि चाहे Quad का एक member Australia ये पीछे हड़ गया हो एक और member है Quad का India ये इनकी help में आ जाएगा बट India ने भी हूर्ती rebels के against जो USA की ये force है ये join करने से अभी तक मना ही किया है अब यहां पर आपका एक सवाल आएगा कि एक बार को Australia आप क्या सकते हैं बहुत दूर है Arabian Sea से काफी दूर है Spain भी बहुत दूर है तो एक बार को Canada, Australia वगरा ये सब countries participate यहां पर नहीं कर रहे समझ में आता है इंडिया तो एक बहुत important player है Arabian Sea में, Bay of Bengal में Indian Ocean में हम लोग यहां पर USA की help क्यों नहीं कर रहे हम लोग यह जो operation है USA का इसको join क्यों नहीं कर रहे देए इसके पीछे एक बड़ा reason यह है हूती rebels जो उनमाद आज के समय मचाए हुए जिस तरीके से हूती rebels अटाक कर रहे है उसके पीछे का reason क्या है यह कुछ ऐसा तो नहीं है कि बिल्कुल wild आतंग वादी है बस आतंग मचा रहे है हूती rebels के हिसाब से इनका main motive है यह सब अटाक करने का कि इसराइल पर world community pressure डाले कि इसराइल गाजा में आज के समय में जो भी कर रहा है यह रोक दिया जाए प्रॉब्लम यही आती है मान लीजिए एक hypothetical scenario में आपको बता रहा हूँ कि भारतिय नौसना भी अमरीकी नौसना के साथ मिलकर हूती rebels को चोड़ पहुचाती है जो हम कर सकते हैं कोई मुश्किल काम नहीं है it can be done very easily मगर उसके बाद न इस्लामिक वर्ल्ड में एक image यह जाएगी कि इंडिया US इसराइल के साथ खड़ा हो गया बिलकुल militarily खड़ा हो गया क्योंकि देखो जो situation है न गाजा में आज के समय बहुत जादा delicate है इसराइल aggressively पूरे गाजा को कब जाने की कोशिश कर रहा है ये बात अब सिर्फ यहां तक सिमित नहीं है कि गाजा पट्टी से हमास को हटाना है इसराइल altogether complete control चाता है पूरी गाजा पट्टी का तो ऐसे time में ना सिर्फ इंडिया इवन ऑस्टेलिया, जपान, बाकी जो quad countries है सबकी एक रणनीती है वेट एंड वाज चाहे एक बार को हूती rebels कारगो शिफ पर और भी अटाक करें अभी के लिए वेट एंड वाज की रणनीती है क्योंकि best solution तो इसका यही रहेगा कि इसराइल और हमास के बीच में समझोता हो जाए, सीसवारवी के लिए हो जाए वालेंस चल जाए, होती rebels भी अपने आप शांत हो जाए, कोई एक बड़ा military operation जोइन करने की आवशकता ना पड़े, नहीं तो अगर ऐसा ही चलता रहा कई महीनों तक तो एक बार को मेरे इसाब से इंडिया को एक बहुत जादा मुश्किल लिड़ने लेना होगा तो मैं यहाँ पर आपसे पूछना चाहूंगा कि क्या भारत को ये जो operation है ये जोइन करना चाहिए, या फिर आप मानती है कि नहीं, ये operation अभी के लिए बहुत रिस्की है, इससे दूरी रहो हमें पता नहीं है कि eventually इसके geopolitical implications क्या होंगे, तो लिखेगा इसके बारे में comment section में कि US की तरव से invite तो आ गया है मगर क्या इंडिया को ये नेवल coalition जोइन करना चाहिए या नहीं लिखेगा इसके बारे में comment section में और finally यहाँ पर मैं यह भी add कर दू कि Unacademy की एक mega sale activate हो चुकी है, जिसमें आपको 50% discount मिलेगा, तो comment section में जाईए यहाँ पर आपको link मिल जाएगा, यह इस link पर यहाँ पर आपको करना है click और इधर आप देख पाएंगे, अगर यह जो code है PD10 यह आप लगा रेते हैं, तो सीधा सीधा prices 50% गिर जाएंगे यह biggest ever offer on IES subscriptions है, by Unacademy फ्लाट 50% off और साथ में 6 महीने आपको extra मिलते हैं extension के, तो यह जो courses हैं यह आप purchase कर सकते हैं, so this is the end of this video thanks for listening and as I always say may the gods watch over you जाएंगे